Hello friend's, जैसा कि आप सभी को पता है MGM इंदौर में पैरामेडिकल कोर्सेज़ में एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। इसके लिए आपने ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किए थे। इसके बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो भी जारी कर दी गई है मेडिकल College इंदौर के द्वारा। तो आज का जो वीडियो है वो शुल्क पर रहने वाला है। आपको फ़ीस कितनी देनी होती है एमजीएम में डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स के लिए, साथ ही फर्स्ट ईयर की जो शुल्क है वो आपको कब जमा करनी होगी, ये भी हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये एडमिशन ब्रोशर है एमजीएम में पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन का। इसमें हम शुल्क विवरण का जो सेशन है वो उसे देखने वाले हैं। इसमें आप देखेंगे स्नातक पाठ्यक्रम VPT, BOT, VXRD, BMLT, BSc OT हेतु शुल्क प्रथम वर्ष। तो आपकी जो डिग्री कोर्सेज होती है, जैसे आपका बीपीटी है, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी, और वीओटी है आपका BXRD, x-ray radiographer technician, BMLT है और बीएससी ओटी। तो इन सारे कोर्सेज़ के लिए फर्स्ट ईयर में आपको शुल्क कितना देना होता है, तो इसमें आप देखेंगे शिक्षण शुल्क आपका छियासठ हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये लगता है। इसके अतिरिक्त खेल कूद मनोरंजन शुल्क एक हज़ार रुपये, आंतरिक मूल्यांकन शुल्क एक हज़ार रुपये, प्रयोगशाला एवं सामग्री शुल्क एक हज़ार रुपये और सुरक्षा निधि जो कि आपकी वापसी योग्य होती है वो पाँच हज़ार रुपये आपको पेमेंट करना पड़ता है। इस प्रकार से टोटल जो आपकी फर्स्ट ईयर की फ़ीस है वो है चौहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये। फर्स्ट ईयर में आपको चौहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये पेमेंट करने होंगे। अब इसके बाद यहाँ पे एक नोट भी दिया हुआ है, द्वितीय, तृतीय, अंतिम वर्ष के लिए देय शुल्क उनहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये होगा। अनुत्तीर्ण होने पर नियमानुसार शुल्क देय होंगे। तो अगर आप यहाँ पे फेल हो जाते हैं तो आपको अतिरिक्त शुल्क देना होगा, क्योंकि वो परीक्षा फीस आपको अलग से भरनी होगी। इसके अलावा सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर और फाइनल ईयर में आपका जो फीस पेमेंट है वो उनहत्तर हज़ार होगा। फर्स्ट ईयर में केवल आपको चौहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये लगेगा, उसके बाद आपको उनहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये यहाँ पे लगने वाला है। अब इसके बाद हम बात करेंगे दो वर्षीय डिप्लोमा पाठ्यक्रम शुल्क प्रथम वर्ष के लिए। आपका जो डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं उनमें आपको फर्स्ट ईयर में कितनी शुल्क लगती है। इसमें शिक्षण शुल्क का आपका इकतालीस हज़ार छः सौ रुपये है। इसके अलावा खेलकूद एवं मनोरंजन शुल्क एक हज़ार रुपये है। आंतरिक मूल्यांकन शुल्क आपका एक हज़ार रुपये है। इसके अलावा सुरक्षा निधि आपको पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे देनी होती है। इस प्रकार से आपका जो टोटल शुल्क है वो उनचास हज़ार रुपये हो जाता है। फर्स्ट ईयर में आपको उनचास हज़ार छः सौ रुपये का पेमेंट यहाँ पे करना पड़ता है अगर आप डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं तो। इसमें आप देखेंगे द्वितीय वर्ष के लिए देय शुल्क चवालीस हज़ार छः सौ रुपये रहेगा और अनुत्तीर्ण होने पर आपको अलग से शुल्क यहाँ पर देना होगा। तो ये तो हो गया डिप्लोमा वालों के लिए। अब हम देखेंगे एक वर्षीय प्रमाण पत्र आपके जो सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं MGM इंदौर में, उनका शुल्क कितना लगता है। एक वर्षीय प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम शुल्क, इसमें आप देखेंगे शिक्षण शुल्क आपका उनतीस हज़ार दो सौ बीस रुपये है। खेलकूद एवं मनोरंजन शुल्क आपका एक हज़ार रुपये है। आंतरिक मूल्यांकन शुल्क आपका एक हज़ार रुपये है। प्रयोगशाला एवं सामग्री शुल्क आपका एक हज़ार रुपये है और सुरक्षा निधि जो कि आपको वापस कर दिया जाता है वो पाँच हज़ार रुपये है। इस प्रकार से आपका फर्स्ट ईयर का जो टोटल फीस है वो है सैंतीस हज़ार दो सौ बीस रुपये। तो यहाँ पे भी नोट दिया हुआ है, एक वर्षीय प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम में अनुत्तीर्ण होने पर नियमानुसार शुल्क देंगे। अगर आप फेल हो जाते हैं तो आपको फिर से यहाँ पे अलग से फ़ीस देनी होगी। जैसे आपकी परीक्षा फ़ीस है, इसका ही आपको केवल पेमेंट देना पड़ता है अगर आप फेल हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे कि आपको फर्स्ट ईयर का जो शुल्क है वो कब जमा करना है। क्या जब आप काउंसलिंग कराने जाएंगे तभी आपको शुल्क वहाँ पे जमा करना होगा, या इसके अलावा आपका जब एडमिशन वहाँ पे हो जाएगा उसके आपको कुछ दिन बाद यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो फ्रेंड्स, इसका मैं आपको जवाब दे दूं कि फर्स्ट ईयर का आपका जो शुल्क है, जैसे बी एक्स यानी डिग्री कोर्स के लिए आपका चौहत्तर हज़ार के लगभग है, डिप्लोमा के लिए उनचास हज़ार है और सर्टिफिकेट के लिए आपके पास सैंतीस हज़ार है। अगर आपकी अच्छी रैंक है MGM इंदौर में तो आप फ़ीस लेके ही जाएं। आपको फर्स्ट ईयर का जो फ़ीस है वो आपको पता है कि डीडी के माध्यम से आप जमा कर सकते हैं, या नकद भी आप वहाँ पे जमा कर सकते हैं, या चेक के माध्यम से भी आप वहाँ पे जमा कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका काउंसलिंग होगा आपको सीट अलॉट होगी और उसके बाद ही आपको अपना जो फर्स्ट ईयर का शुल्क है वो आपको तुरंत ही वहाँ पे जमा करना है, ऐसा मेडिकल College इंदौर के द्वारा कहा गया है। तो जिन भी कैंडिडेट की अच्छी रैंक है या फिर जो भी यहाँ पे एडमिशन लेना चाह रहे हैं वे शुल्क लेके ही जाएँ काउंसलिंग में, क्योंकि काउंसलिंग में आपको काउंसलिंग के दिन ही आपको फर्स्ट ईयर की सारी शुल्क यहाँ पे जमा करनी होगी। तो फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा कि आपको फर्स्ट ईयर की शुल्क कब जमा करनी है और आपको बाकी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर में आपको कितना शुल्क यहाँ पे लगने वाला है। इसके अलावा चलिए कुछ और हम जानकारी भी देख लेते हैं जो कि यहाँ पे दी हुई है। नोट यहाँ पे दिए हुए हैं, सुरक्षा निधि सफलतापूर्वक पाठ्यक्रम पूर्ण करने के पश्चात ही वापस लौटाई जाएगी। सुरक्षा निधि क्या होती है? सुरक्षा निधि ये होती है कि जब आप भी आप कोर्स करेंगे तो आपको बिल्कुल अनुशासन में अपनी पढ़ाई करनी है। अगर आप कोई भी नुकसान करते हैं अपने डिपार्टमेंट में तो उसका यहाँ पे आपकी सुरक्षा निधि में से पैसे काट लिए जा सकते हैं। और अगर आप सफलतापूर्वक अपना पाठ्यक्रम पूर्ण करते हैं तो आपको जो फीस है वो वापस लौटा दी जाएगी, पाँच हज़ार रुपये आपकी सुरक्षा निधि। इसके बाद अगला है, प्रवेश लेने वाले सेवारत नियमित शासकीय कर्मचारियों को भी पूर्ण शुल्क जमा करना होगा। उपरोक्त शुल्क में प्रतिवर्ष सात दशमलव चार प्रतिशत की स्वतः बढ़ोतरी होगी। यहाँ पे पाठ्यक्रम शुल्क में आपको दिया हुआ है कि आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी। एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको स्कॉलरशिप मिल जाती है। स्कॉलरशिप कितनी मिलती है तो जितना आपको फीस लगता है उतने ही लगभग आपको स्कॉलरशिप भी यहाँ पर मिल जाती है। अब यहाँ पे एक और पॉइंट दिया हुआ है शुल्क से संबंधित, तो यहाँ पे आप देखेंगे आवेदकों को स्नातक, डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम हेतु निर्धारित प्रथम वर्ष के देय शुल्क काउंसलिंग के समय प्रवेश प्रक्रिया के दौरान अनिवार्य रूप से जमा करवाने होंगे। पाठ्यक्रम हेतु निर्धारित प्रथम वर्ष के देय शुल्क एक मुश्त नगद, डीडी, बैंकर्स चेक के माध्यम से पाठ्यक्रम चयन के समय काउंसलिंग के दौरान संस्था M A H S I State Bank of India चिकित्सालय परिसर इंदौर के बैंक खाता क्रमांक, ये खाता क्रमांक आपका दिया हुआ है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये I F S C code है, इसमें ही आपको जमा करने होंगे। यहीं से आपको, आप अगर चाहें तो ऑनलाइन भी वहाँ से जमा हो जाएगा एम जी एम इंदौर से। आप अपने पैसे वहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वहीं से वहीं से आपको एक डी डी मिल जाएगा जो कि आपकी काउंसलिंग में लग जाएगी। आवेदक द्वारा निर्धारित शुल्क एवं आवश्यक दस्तावेज जमा करवाने के उपरांत ही पाठ्यक्रम में प्रवेश सुनिश्चित होगा। जब आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगा देंगे, शुल्क आप जमा कर देंगे, उसके बाद ही आपका यहाँ पे एडमिशन हो पाएगा। तो यही थी जानकारी जो कि मैंने आपको देना आवश्यक समझा। अगर आप एम जी एम इंदौर में पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन से संबंधित और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।